अरिबाव उपद्दे नगर से सूने मकान को फिर चोरो न अपना निशाना बनाया और घर से डेड़ लाग का माल साफ कर दिया मकान मलिक ने बदाया कि वे अपने घरवालों के साथ चार धाम की यतरा पर गए थे पीछे से तीन तारिक को चोरो ने घर में घुसकर चोरी की जिसकी सूचना उने उनके पड़ोसी ने दी मकान मलिक ने अच्छा तारिक को आकर देखा तो घर के ताले तूटे हुए थे और घर में पड़े पंदर हजार कैश और चांदी के ओनामेट्स गयब थे करिब डेड़ लाग की माल पर चोरो ने आज साफ किया है जिसकी सूचना किश्चना साने में दी गई माकिवा पुलिस ने पहुँच कर मौका मौयना किया और चोरो की तलाश शुरू कर दी मैं और मेरी वाइफ जो है वो चारदा म्यातरा पे गए हुए थे पीछे से तीन तरीक की शाम को है तकरीबन साड़े पात-च्छे बज़े मेरे पडोसी जो है उनका फोन है कि बैसाब आपके दरवाजे खुले हुए है शायद कुछ गड़ गड़ है उन्होंने आकर के देखा तो ये जो साइड का दरवाजा है इसके इंटरलोक और लोक और जो कुंदे वगड़ा वो तूटे हुए थे और अंदर आने पर उन्होंने देखा तो सारा सामान अल्मारी में जितने बी सामान थे हुए उसमें जो वैल्यूबल तिंग्स थी है वो वैल्यूबल तिंग्स वो ले गए और कुछ कैश था अनुमानित 10-15,000 रुपए वो लेगे बाकी जो दूसरी गेर ज़रूरी चीज़े थी उन्होंने हाथ भी नहीं लेगे लगभर कित्ते का माज़ा अन्दाजन डेड़ेक लाग रुपए के करीवन चुरी है जिसमें चांदी चांदी मुख्या है करता है जिसमें चांदी और कैश हां जी हां जी कैश 15,000 रुपए यह तीन तारीक को गठना हुई और मैं यात्रा से 6 तारीक को मॉर्निंग में 8 बजे लोटा और 8 बजे लोटने के पस्चा फिर हम दोनों पती पत्म ने सारा मोका नहीं उनकी वेल्यू अप्रोक्सिमेट इतने हैं कल शाम को क्रिशन में थाने के अंदर मुकदमा दर्च करा दिया गया जिसके एफ़ यार की कोपी भी मुझे मिल चुकी अर्विंत पारिक चास्तो सड़सा ठरीवा उपाद्धाय नगर विस्तार अजमेर